इन लोगों को Network Marketing बिजनेस नहीं करना चाहिए सीरीज के ग्यारहवें video में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों नमस्कार, मैं Mukesh Singh, MLM success coach, आज आपको मिलवाने वाला हूं ऐसी ग्यारहवीं कैटेगरी से जिन लोगों को Network Marketing बिजनेस नहीं करना चाहिए, डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस नहीं करना चाहिए। दोस्तों ये कैटेगरी है उन लोगों की जो लोग एक अच्छा स्पीकर बनना नहीं चाहते। जो लोग एक अच्छा स्पीकर बनना नहीं चाहते उन लोगों को Network Marketing बिजनेस नहीं करना चाहिए, क्योंकि Network Marketing बिजनेस में बाय डिफॉल्ट आप एक अच्छे स्पीकर बन जाते हैं। मैं आपको एक मेरा ही एग्जाम्पल देता हूं। जब मैंने Network Marketing बिजनेस स्टार्ट किया, मैं दो लोगों से प्रॉपरली बात नहीं कर सकता था। मेरे पैर कांपते थे, जबान लड़खड़ाती थी, डर लगता था। और मुझे याद है पहली बार में मैं सिर्फ नमस्कार बोल के बैठ गया था, दोस्तों नमस्कार, और मैं बैठ गया था। और यदि मैं आज आपके सामने एक स्पीकर के रूप में हूं, आज मुझे पूरे हिंदुस्तान में एक अच्छे स्पीकर के रूप में पहचाना जाता है, तो it is just because of network marketing business. तो दोस्तों मैं सिंपल कहूंगा, यदि आप एक अच्छा स्पीकर बनना नहीं चाहते हो, please do not do network marketing business, it's not your cup of tea. Direct selling business is only for those who wants to be a good speaker. ये बिजनेस सिर्फ उन लोगों के लिए है जो अपने काम के साथ साथ एक अच्छा स्पीकर बनना चाहते हैं, क्योंकि Network Marketing बिजनेस में आप एक स्पीकर बाय डिफॉल्ट बन जाते हो। आप एक अच्छा स्पीकर बनने के लिए नहीं आते, लेकिन इस बिजनेस का नेचर ही ऐसा है, आप अपनी बातें लोगों को बताते बताते, लोगों को एक्सपीरियंस शेयर करते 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 करते, लोगों के साथ में इंटरेक्शन करते करते आप धीरे धीरे एक शानदार स्पीकर बन जाते हो। लेकिन जो लोग एक अच्छा स्पीकर बनना ही नहीं चाहते तो उनको तो Network Marketing बिजनेस बिल्कुल करना ही नहीं चाहिए। तो दोस्तों ये ग्यारहवीं कैटेगरी है जिन लोगों को नेटवर्क मार्केटिंग से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। कौन सी कैटेगरी? जो लोग एक अच्छे स्पीकर बनना नहीं चाहते, एक अच्छे वक्ता बनना नहीं चाहते। video समझ में आया हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक video को शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले वीडियोस आपको जब ही मिलेंगे जब आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए मुलाकात होगी अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार।